हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Dilip ORG में। आज हम सीखेंगे Dream11 App में अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे या Dream11 App में registration kaise करेंगे। साथ ही आपके फ़ोन में Dream11 app नहीं है तो ओरिजिनल Dream11 app आप कहां से डाउनलोड करेंगे, साथ ही कैसे इंस्टॉल करेंगे, ये भी चीज़ इस वीडियो में कवर करेंगे। ये सारे चीज़ देखने के लिए वीडियो पे बने रहे, वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करें ताकि कोई भी स्टेप छूट ना जाए। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन में चेक कर लीजिए कि आपके फ़ोन में Dream11 app पहले से है या नहीं है। पहले से है तो आपको डाउनलोड करने या इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरी नहीं है, नहीं है तो हमें अपने फ़ोन में डाउनलोड करेंगे। साथ ही हम अकाउंट क्रिएट और registration kaise करेंगे। मान लीजिए आपके फ़ोन में नहीं है तो प्ले स्टोर में आएंगे। प्ले स्टोर का इंटरफेस कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। अब सर्च बॉक्स में हमें टाइप करना है Dream11। Dream11 type करके सर्च करेंगे तो अब यहाँ पे Dream11 से मिलता जुलता काफ़ी नाम आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको ओरिजिनल Dream11 शायद देखने को नाम मिले तो हमें यहाँ से नहीं डाउनलोड करना है। तो चलिए हम यहाँ से अपनी फ़ोन के होम बटन पे टच करके हम होम पे आ जाते हैं। होम पे आने के बाद में अपने फ़ोन में आप जहाँ पे आपके फ़ोन में Chrome Browser application है, Chrome Browser application को एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में Chrome Browser का कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पे सर्च बॉक्स, सर्च बॉक्स में हमें टाइप करना है Dream11। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं अभी फिलहाल में Dream11 type किया था, सर्च किया था, तो ये सबसे ऊपर में आ रहा है Dream11। साथ ही इसके सामने में आप यहाँ पे देख सकते हैं Dream11 के सामने में एक Dream11 का जो लोगो होते, आइकॉन होते, वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए इस पर एक बार टच करके हम इसे ओपन करेंगे। तो आप जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद में अब यहाँ पे Dream11 जो है एप्लीकेशन ऐप, उसका वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे सबसे ऊपर में देखने को मिलेगा W W dot dream eleven dot com. ये सबसे इसका जो ओरिजिनल वेबसाइट है, यहीं से आपको ऐप मिलेगा। तो ये है यहाँ पे Dream11 app. अब यहाँ पे देख सकते हैं इनका जो 12 करोड़ यूजर है इनका Dream11 app का, ये आपका जो टाटा IPL दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस एंड काफ़ी सारी डिटेल है, आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। जो यह इनका पेज वगैरह पे ज़्यादा डिटेल, डिटेल वगैरह जानना चाहते हो तो देख सकते हैं। तो चलिए Dream11 पे एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे आपको एक नया इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जहां पे आप यहां पे डाउनलोड ऐप पे टच करके डाउनलोड कर सकते हैं। इनका जो यूजर वगैरह देख सकते हैं, 12 करोड़ प्लस इसका यूजर है। काफ़ी सारे डिटेल है, तो आप अपना रीड कर लीजिए, जो आपको देखना होगा आप यहाँ से पढ़ लीजिए। चलिए तो फिलहाल में हम यहाँ पे डाउनलोड ऐप पे टच करके डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करें करने के लिए चलिए थोड़ा सा वेट करेंगे। ये करें, ये पहले से शायद मेरे फ़ोन में है इसीलिए कह रहे डाउनलोड फाइल अगेन, ये दोबारा से कह रहे। ये आपको साइज वगैरह भी देख सकते हैं, लगभग इसका संतावन एम बी का ये फाइल है। तो चलिए डाउनलोड अगेन पे टच कर लेते हैं, क्योंकि हमें वहाँ पे मिले या ना मिले फ़ोन की फाइल में काफ़ी सारे फाइल है तो ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए डाउनलोड पे, डाउनलोड फाइल हो रहा है, जब तक डाउनलोड हो रहा है तब तक हम थोड़ा वेट करेंगे डाउनलोड कंप्लीट होने तक का, थोड़ा सा टाइम लगेगा।
डाउनलोड हो चुका है, अभी यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन में डाउनलोड कंप्लीटेड आपको दिखा रहा है। तो चलिए अब यहाँ पे हम ओपन पे टच करके ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉलिंग जब तक हो ना जाए तब तक हमें अपने फ़ोन में कुछ नहीं करना है। इसके बाद में हम इसे डन कर लेंगे। डन करने के बाद में अब होम बटन पे टच करके फ़ोन की होम पे आ जाएंगे। अपने मोबाइल में आप देख लेंगे कि कहाँ पे Dream11 App इंस्टॉल करके आए। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं Dream11 का जो आइकॉन है, इस पर एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में Dream11 का कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा इसका इंटरफेस। तो थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, तो थोड़ा वेट करेंगे। सारी कंप्लीट होने के बाद में आपको वेलकम टू Dream11 और उसका इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है, जैसे आपको कैसे टीम वगैरह बनाना है ये सारे आप यहाँ पे स्क्रॉल करके देख सकते हैं। इसके बाद में नीचे में थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा व्हाइट बटन में आपको ब्लैक से लिखा हुआ है रजिस्टर, रजिस्टर पे टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे कह रहे हैं जो आपका जो Mobile Number है उस पर एक OTP जाएगा, वो वेरिफिकेशन के लिए वो Mobile Number यहाँ पे टाइप करना है। जो Mobile Number आप यूज करना जो देना चाहते हो वो नंबर टाइप कर लीजिए। Mobile Number टाइप करने के बाद में अब यहाँ पे जो रजिस्टर की बटन है इस पर एक बार टच करेंगे, उस पर एक OTP देखने को मिलेगा। तो चलिए हो रहा है। अब यहाँ से हमें अलाउ करना है एसएमएस वगैरह के लिए, यहाँ पे अलाउ बटन पे टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे 6 डिजिट का OTP आएगा, जो आपको ये 30 सेकेंड के लगभग में इसका जो है वैलिड। अब यहाँ पे OTP आ चुका है, तो OTP ऑटोमेटिक ये आपके फ़ोन में फीड हो जाएगा। इसके बाद में करें इंटर योर नेम, तो जो आपका नाम टाइप करना है, जो नाम आपको रखना है वो अपना नाम रख लीजिए। नाम वगैरह टाइप करने के बाद में कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे सेलेक्ट मैच, ज्वाइन कंटेंट्स, इसके बाद में क्रिएट टीम वगैरह आपको देखने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो कौन कौन सा डेट वगैरह किसका रहेगा मैच का मुझे उतना मालूम नहीं है, तो अब इस तरह से आप देख सकते हैं, अपने फ़ोन में देख लीजिएगा। यहाँ पे क्रिकेट के बाद में फुट फुटबॉल, बास्केट, काफ़ी सारे आप इनका हॉकी वगैरह भी काफ़ी सारे ऑप्शन है। तो क्रिकेट रहेगा तो क्रिकेट पर रखेंगे तो क्रिकेट का आपको देखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पे वॉलेट वगैरह में पैसे ऐड करना होगा, तो यहाँ पे जो टच करके इस पर टच करने के बाद में यहाँ पे थोड़ा सा राउंड राउंड हो रहा है। इसके बाद में यहाँ पे जो कि टोटल बैलेंस वगैरह अभी तो कुछ नहीं है, आपको ऐड करना होगा कैश वगैरह इसमें आपको जमा के यानी इसमें रखना होगा। तो यहाँ पे ऐड कैश टच करेंगे। इसके बाद में आप इनमें ऑटो कम से कम ये कह रहे हैं कि 150, 500 ऐसे आप ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के ऑप्शन में थोड़ा देख लेते हैं इसके आगे क्या देते हैं। इसके बाद में यहाँ पे डेट महीना सेलेक्ट जो स्टेट वगैरह जो भी हो अपना देख लीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ वगैरह सारे टाइप करने के बाद में गो टू हेड करेंगे। शायद अब इनका पेमेंट वगैरह की मेथड वगैरह जो भी मांगे ये आगे हमें नहीं करना, इसमें ऐड नहीं करना, केवल हम दिखाने की पर्पस में थे आपको। इसी तरह से आप कर सकते हैं। साथ ही इस वाले बटन पर टच करेंगे तो यहाँ पे जो आपके पास में कोई कूपन वगैरह हो तो कूपन वगैरह यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप अपने फ़ोन में आपको Dream11 पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, सारी डिटेल वगैरह जान सकते हैं कि कहाँ से आपको ओरिजिनल Dream11 देखने को मिलेगा, कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ इस वीडियो में देखे, तो ये देखने के लिए धन्यवाद आपको तहे दिल से। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए। Thank you.